नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का एक बार फिर से। इस जड़ का तिलक लगाने भर से हैरान हो जाओगे, गाड़ी बंगला सब मिल जाएगा। कई बार ज़िंदगी में ऐसा समय आता है कि कुछ समय में जो भी कार्य किए जाते हैं, हर एक कार्य में सफलता मिलती है, तरक्की कामयाबी मिलती है, खुशियाँ बढ़ती चली जाती है। ठीक उसी प्रकार ज़िंदगी में कुछ समय ऐसा भी आता है कि हर जगह से दुर्भाग्य मिलता है, परेशानी मिलती है, दुश्मन घेर लेते हैं और एक के बाद एक परेशानी बढ़ती ही चली जाती है और इसी से घर में कलह कलेश दुगनी तेज़ी से होने लग जाते हैं और ऐसा लगने लग जाता है कि जैसे ज़िंदगी ही बिल्कुल नरक सी है। लेकिन कुछ तंत्रोक्त क्रियाएँ ऐसी होती हैं कि अगर उनका सही समय पर इस्तेमाल कर लिया जाए तो बुरे समय को भी अच्छे समय में बदला जा सकता है और हर एक व्यक्ति यही चाहता है कि उसका बुरा समय टल जाए, जल्दी से ख़त्म हो जाए और अच्छा समय शुरू हो जाए। तो आज के इस वीडियो में ऐसी जानकारी आपको हम देने वाले हैं और जब इस जानकारी को आप जानोगे तो खुद भी आप हैरान ही रह जाएंगे कि किस प्रकार से यह दुनिया बिल्कुल यानी चमत्कार से भरी हुई है। साथ ही साथ बताना चाहेंगे कि अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब करके रखें, वीडियो को बिल्कुल भी मिस ना करें। दोस्तों, आपको बता दें कि जीवन में जब भी बुरा समय आता है या या फिर अच्छा समय आता है तो इसके केवल एक ही वजह होती है कि इंसान का जो ऑरा होता है, इंसान के जो ऑरा में जब गड़बड़ी होने लग जाती है तो उसका बुरा समय शुरू हो जाता है। वहीं दूसरी ओर जब उसका ऑरा बिल्कुल ठीक हो जाता है तो उसका अच्छा समय भी बहुत तेज़ी से शुरू हो जाता है और जितने भी तंत्रोक्त क्रियाएं होती हैं या तांत्रिक कार्य होते हैं वे इतने अधिक शक्तिशाली इसलिए होते हैं कि इन्हीं ऑरा का, इन्हीं एनर्जी का इस्तेमाल उसमें किया जाता है। जो लोग नहीं जानते उन्हें बता दें कि हर एक इंसान का अपना एक ऑरा रहता है। जैसे इंसान जो होता है वह आँखों से दिखाई देता है, लेकिन जो उसका ऑरा होता है वह आँखों से दिखाई नहीं देता। लेकिन जिस प्रकार शरीर चलता रहता है उसी प्रकार उसका अदृश्य ऑरा भी हमेशा उसके साथ परछाई की तरह जुड़ा रहता है। ऑरा बिगड़ने से दुर्भाग्य घेर लेता है। ऑरा को अगर ठीक कर लिया जाए तो उसके जीवन में अच्छी किस्मत शुरू हो जाती है। जिस प्रकार से किसी इंसान के जीवन में कर्ज की समस्याएं आती है, शत्रु उसे घेरता है या कोई ना कोई बीमारी उसे पकड़ लेती है, तो इसका अर्थ ये होता है कि उसका जो मूलाधार चक्र है, मणिपुर चक्र है, वह बिगड़ चुका है। तो सबसे पहले तो आपको ये बता दें कि जब भी आपके जीवन में धन की समस्याएं होती है, धन की लगातार परेशानी हानि होती रहती है, कर्ज आपको लेना पड़ता है, कर्ज की समस्या बड़ी तेज़ी से बढ़ जाती है, कोई भी कार्य आपका चल नहीं पाता, जिस कार्य में आप हाथ डालते हैं असफलता मिलती है।
दुश्मन घेर लेते हैं, कई तरह के सामाजिक परेशानियों से आपको चलना पड़ता है, तो तुरंत समझ जाएं कि आपका मणिपुर चक्र बहुत कमज़ोर है, ठीक से काम नहीं कर रहा और उसे बलवान बनाने के लिए, उसे ताकतवर बनाने के लिए आपको इस तरह के कार्य करने हैं जिससे आपका अग्नि तत्व बलवान बन सकता है। तो इन चीज़ों को बलवान बनाने के लिए कुछ चीज़ों की सहायता भी ली जा सकती है। जैसे धन की समस्याएं हैं तो इस बात का ध्यान रखें कि केले की जड़, जी हाँ दोस्तों आपने बिल्कुल सही सुना, केले की जड़ को यानी कि केले का जो वृक्ष है उसकी जड़ को आप निकाल कर धारण कर लें या फिर जो लोग धारण नहीं कर सकते तो वह अपनी जेब में रख दें। इससे इसके स्थान पर आप यानी कि हल्दी का पौधा होता है उसकी जड़ को भी अगर आप पूरे रूप से आप निकाल सकते हैं तो बहुत ही ज़्यादा अच्छा है। इसका बिल्कुल महीने भर यानी कि महीन पाउडर बना लें, यानी कि बिल्कुल बारीकी सी पाउडर बना लें और रोज़ अपने हाथों में चुपड़ कर अगर तिलक लगाते हैं तो इससे मणिपुर चक्र बलवान होता है। और अगर सीधे शब्दों में कहें तो आप इसकी जड़ को, इसकी जड़ को आप यानी कि थोड़ा सा आप यानी कि पत्थर में इसको जल के सहारे रगड़ कर और फिर जैसे चंदन को रगड़ कर आप यानी कि चंदन लगाते हैं, तिलक लगाते हैं, उसी प्रकार से इसकी जड़ को यानी कि हल्दी की जड़ को आप घिस करके तिलक लगा लीजिए। देखेंगे इतने चमत्कार रहेंगे आपके जीवन में कि गाड़ी बंगला सब कुछ मिलेगा, यानी कि लक्ष्मी आपके घर में नित्य निवास करेंगी। और दोस्तों केले की जड़ को भी आप यानी कि चाहे तो इस्तेमाल कर सकते हैं, उसकी जड़ को निकाल कर और फिर आप क्या करें कि अपने माथे पर उसका तिलक लगाएं। उसका तिलक लगाने से ही आपके चेहरे पर एक चमक आ जाएगी और आप यानी देखेंगे कि इतने चमत्कार कि आप हैरान रह जाएंगे। हर कार्य बनता चले जाएगा। जिन लोगों का विवाह नहीं हो रहा तो विवाह भी जल्दी होंगे। संतान की समस्या से जो परेशान है वो केले की जड़ को अपने माथे पर जरूर लगाएं। केले की जड़ को क्या करें, आप चाहे बारीक पाउडर बना लें फिर उसे लगाएं, या फिर आप चाहें तो थोड़ा सा आप उसे यानी कि महीन कर लें और उसमें हल्दी महीन यानी कि बारीकी सी हल्दी भी आप रगड़ के दोनों को मिला लें। केले की जड़ को महीन पाउडर बना लें और आप हल्दी की जड़ को भी बारीक यानी करके महीन बना लें और दोनों को मिक्स करके इसका तिलक लगाने से भी आपकी किस्मत चमक जाएगी, भाग्य उदय होगा, रूठी किस्मत भी साथ देने लग जाएगी। दोस्तों अगली चीज़ है, अगर आपको कामयाबी चाहिए तो फिर आप क्या करें, अगर आपके घर में गुड़हल का पौधा है, गुड़हल जो एक पुष्प होता है जो माँ लक्ष्मी जी को बहुत प्रिय है, इस गुड़हल की जड़ अगर मिल जाए तो इसकी जड़ को आप चाहे शुक्रवार हो, शुभ दिन कोई भी दिन हो, आप इसे क्या करें कि आप इसकी जड़ निकाल लें और फिर आप इसके जड़ को आप पहले सुखा लें, फिर इसको आप क्या करें कि बारीक चंद यानी कि बारीक से महीन जैसे कि गेहूं के आटे को पिसान बनाते उसी तरह बना लें, या फिर आप चाहें तो ऐसे भी रगड़ सकते हैं जल के सहारे पत्थर में, और इसका चंदन लगाने से ही किस्मत चमक जाती है, गाड़ी बंगला सब कुछ मिल जाएगा जीवन में, कोई भी मनोकामना अधूरी नहीं रहेगी, जीवन में लाभ होगा।
चारों तरफ से कामयाबी दस्तक देगी। अगर आप ये भी नहीं कर सकते तो अगला उपाय ये करें, अगर तुलसी की जड़ मिल जाए, तुलसी की जड़ बड़ी आसानी से मिल जाएगी, लगभग हर घरों में होती है। तुलसी में माता लक्ष्मी का वास होता है, इसलिए तुलसी की जड़ को ज़रूर अपने माथे पर लगाएं। इसके चमत्कार, इसके यानी कि चमत्कार आप खुद देखेंगे, कुछ ही दिनों में आप करोड़पति, लखपति, धनवान बन जाएंगे। यानी कि तुलसी की जड़ को आप सुखा लें और फिर इसके यानी जड़ को आप महीन पाउडर बना लें और फिर आप इसे नित्य नहाने के बाद इसका तिलक अपने माथे पर लगाएं। आप चमत्कार देखेंगे, माँ लक्ष्मी कृपा आपके घर में सदैव बन जाएगी। गरीब से गरीब भी व्यक्ति अमीर बन जाएगा, कमज़ोर व्यक्ति बलवान बन जाएगा, धनहीन धनवान बन जाएगा। और अगर आप हजारपति हैं तो लखपति, लखपति हैं तो करोड़पति और करोड़पति हैं तो अरबपति बन जाएंगे। माँ लक्ष्मी कृपा ऐसी बरसेगी कि आप खुद देखेंगे, घर से गरीबी कोसों दूर चली जाएगी और आपके घर में माता लक्ष्मी जी हमेशा नित्य निवास करेंगी, कभी भी धन की कमी नहीं होगी। दोस्तों, इन पौधों की जड़ को आप तिलक लगाते हैं तो जीवन में कभी भी गरीबी छू नहीं सकती है और आपके घर के नज़दीक दस्तक भी नहीं दे सकती गरीबी। माता लक्ष्मी जी हमेशा हमेशा आपके घर में वास करेंगी और नित्य निवास करेंगी। चारों दिशाओं से धन के आगमन आपके घर में बढ़ने शुरू हो जाएंगे, पैसों की किल्लत खत्म हो जाएगी। तो दोस्तों, ज़रूर आप ये उपाय आजमा कर देखें, लाभ अवश्य मिलेगा। दोस्तों, वीडियो पसंद आए तो लाइक करिएगा, अपने दोस्तों को इसे ज़्यादा से ज़्यादा पहुंचाने की यानी शेयर करने की कोशिश कीजिएगा और चैनल से जुड़ने के लिए सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। कमेंट में लिखेगा जय माँ लक्ष्मी।